मैं हूं डॉक्टर CB Singh और दोस्तों एक बार फिर हाजिर हूं आपके सामने Dairy farming से रिलेटेड सही सटीक साइंटिफिक जानकारी लेकर। दोस्तों आप लोग हमेशा मुझसे पूछते हैं कि क्या खिलाएं, कब खिलाएं, कितना खिलाना चाहिए एक दूध देने वाले पशु को। तो दोस्तों ऐसा ही एक प्रश्न हमारे एक दोस्त हैं, उन्होंने पूछा है। उनकी जो आईडी है वो है जाट के ठाट, और इन्होंने पूछा है 10 लीटर वाली गाय को कितना फीड खिलाना चाहिए। आ, दोस्तों याद रखिए, जब भी आप एक दुधारू पशु को अपने फार्म पर रखते हैं तो उसको दो तरह से एक्चुअली आपको देखना चाहिए जब भी आप feeding कराते हैं। एक तो उसके शरीर के रख रखाव के लिए या उसका जो उसका उसके मेंटेनेंस के लिए, और दूसरा है उसके milk production के लिए। तो हमेशा आपको दो भागों में हमेशा सोचना है, क्योंकि अगर आपने उसके बॉडी मेंटेनेंस के लिए अपने राशन में कोई कमी रखी है तो आप देखेंगे कि milk production तो वो देता रहेगा, लेकिन आने वाले टाइम में वो हीट पर नहीं आएगा या वो कंसीव नहीं करेगा, ठहरेगा नहीं, या फिर और ढेर सारी समस्याएं, जर अटकने की समस्याएं या इस टाइप की प्रॉब्लम्स आप देखते होंगे फील्ड में बहुत ज़्यादा आती हैं। और स्पेशली हाई यील्डिंग गाय में या फिर जो बफेलो हैं, जो भैंस हैं, उनमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स ये देखी जाती हैं। और वो केवल एक ही उनका रीज़न जो मुझे समझ में आता है, उनमें जो 70% जो कारण होता है वो होता है कि प्रॉपर feeding नहीं देना। अब इन्होंने जो प्रश्न पूछा है वो मैं उसका आंसर दूं, उसके पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट कि इस चैनल को आप ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि हम इस तरह के कमाल के जो वीडियोस हैं वो आप तक पहुंचाते रहें। दोस्तों बात ये आती है कि 10 लीटर दूध देने वाली गाय को हम क्या फीड कराएं, कैसे फीड कराएं। तो ये आ, मैंने आपको बताया कि हेल्थ एंड milk production के लिए आपको feeding करानी है। तो पहले हम आ, नीचे से स्टार्ट करते हैं। अगर कोई आ, जो गाय है और वो अगर 5-6 लीटर तक दूध देती है तो मेरा ये मानना है कि आप उसको सबसे पहले जो आपके दिमाग में आना चाहिए वो है feeding में हरा चारा। आप कोशिश करिए कि 5-6 लीटर तक जो भी दूध आप ले रहे हैं वो हरे चारे की मदद से आप उससे दूध लें। तो उसका जो डाइट का जो चार्ट बनाएंगे वो आप कम से कम उसको बीस, बीस से 25 किलो तक आप उसको हरा चारा दीजिए और साथ में 4 से 6 किलो तक आप उसको भूसा दीजिए और साथ में आप उसको सॉल्ट जो है 50 ग्राम तक आप उसको पर डे या एक दिन छोड़कर आप उसको नमक दे सकते हैं। और साथ में आ, मैं एक चीज़ ज़रूर रिकमेंड करूँगा कि आप उसको मिनरल मिक्सचर 50 ग्राम आप ऐड कर सकते हैं। इसको मैं बोलूँगा नो ग्रेन डाइट या ज़ीरो ग्रेन डाइट। आप किसी प्रकार का कोई अनाज नहीं, कोई पशु आहार नहीं, कोई खली नहीं, केवल जो है आप हरा चारा, भूसा और नमक और जो मिनरल मिक्सचर है उससे आप अच्छे से उसकी, उसके शरीर का जो रिक्वायरमेंट है उसको पूरा कर सकते हैं। जो मिल्क प्रोडक्शन है वो ले सकते हैं। तो 5-6 किलो तक मैं ये मान के चलता हूँ, अगर क्योंकि आप इस टाइम पे बहुत ज़्यादा फीड कराएंगे और केवल 5 या 6 लीटर उसका मिल्क प्रोडक्शन है तो आप लॉस में चले जाएंगे। तो आपको ये भी देखना है कि आपका जो मिल्क प्रोडक्शन है वो मुनाफे का आ, काम हो, और अगर आपने वहाँ पे अननेसेसरी बहुत ज़्यादा खर्चा कर दिया तो शायद आपको बेनिफिट नहीं होगा और वो पशु को भी उसका बेनिफिट नहीं मिलेगा क्योंकि उसका पोटेंशियल ही उतना नहीं है। तो 5-6 लीटर तक आप उसको इस प्रकार की feeding कराएंगे, कोई ग्रेन नहीं, कोई पशु आहार कोशिश करेंगे कि ना दें, या घर में जो कुछ थोड़ा बहुत अवेलेबल है, उपलब्ध है, जो बच जाता है घर में, उसको आप उसको दे सकते हैं। अब बात आती है कि जो अगर ये तो 5-6 लीटर तक की बात हो गई, अगर देसी गाय है या कम क्षमता वाली गाय है उसके लिए। अब बात करते हैं उससे ऊपर और 10 लीटर तक हम किस प्रकार की feeding कराएं। तो 10 लीटर दूध देने वाले पशु को आपको अब अलग तरीके से थोड़ा सा मैनेज करना पड़ेगा। थोड़ा सा उसकी feeding में आपको पशु आहार, अनाज या खलियाँ इस, ये सब ऐड करना होगा। तो अगर आपके पास एक पशु आहार है तो उसको आप 400 ग्राम प्रति लीटर दूध के उत्पादन पर उसको आप देंगे। आ, हरा चारा जो मैंने पहले बताया था उसकी क्वांटिटी उतनी रखनी है, भूसा आपको उतना ही रखना है, नमक आपको उसको देना है साथ में जो मैंने पहले बताया था 50 ग्राम प्रतिदिन प्रति पशु, या आप एक दिन छोड़कर भी दे सकते हैं। और एक जो मैंने जो दूसरा बताया था मिनरल मिक्सचर, मिनरल मिक्सचर बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं इसलिए बोलता हूँ कि उसका जो प्रजनन तंत्र है उसके लिए मिनरल मिक्सचर बहुत इंपॉर्टेंट है, सारे मिनरल्स उसको मिलते रहें इसलिए। तो आपको यहाँ पे 400 ग्राम पशु आहार उसको देना है 1 लीटर दूध पर। तो वो 10 लीटर अगर दूध दे रहा है तो इस हिसाब से अगर हम कैलकुलेट करते हैं तो वो उसकी क्वांटिटी आती है 4 किलो, 4 किलो पर डे आपको उसको पशु को देना है। और अब बात ये आती है कि अगर इससे ऊपर चला जाता है पशु, उससे ऊपर अगर उसका दूध का उत्पादन चला जाता है तो मैं मेरी थोड़ी सी अप्रोच अलग होगी। अब मैं उसके लिए मेंटेनेंस राशन भी ऐड कर दूंगा साथ में, और वो मैं आने वाले वीडियोस में अलग से डिस्कस करूंगा। जो 10 लीटर से ऊपर जो पशु चले जाते हैं, 15 लीटर से ऊपर जो चले जाते हैं, वो मैं अलग से उसके लिए वीडियो बनाऊंगा। तो यहाँ मैं 400 ग्राम जो मैंने जो पशु आहार की क्वान्टिटी आपको बताई है वो आप उसका मेंटेनेंस प्लस मिल्क को मैं कंसीडर करके ही आपको बता रहा हूं। अगर आप इससे ऊपर जाएंगे तो आपको लॉस होने की संभावना रहेगी, वो फिर आपका उतना मतलब कहना चाहिए profitable business नहीं होगा। तो आपको 400 ग्राम प्रति लीटर यहाँ पे ऐड करना है, साथ में ग्रीन फॉडर और जो ड्राई फॉडर जो मैंने पहले से बता रखा है। अब बात ये आती है, अगर पशु आहार नहीं है, आप केवल खली का यूज़ कर रहे हैं, तो मैं पहले भी मैंने इसके पहले भी जो वीडियो बनाया था उसमें मैंने बताया है, खली अकेली कभी भी यूज़ ना करें, उसके साथ आप अनाज का यूज़ करें, खली का यूज़ करें और साथ में चोकर, चोकर का उपयोग करें और मिनरल्स और सॉल्ट, इनको लेकर आप उसका 400 ग्राम, फिर आपको वही जो एक फीड की तरह इसको कैलकुलेट करके 400 ग्राम प्रति लीटर के मान से इसको खिलाना होगा, तो आपको डेफिनेटली फ़ायदा मिलेगा। अब इसके साथ-साथ एक चीज़ आप करना ना भूलें, उसकी डीवर्मिंग। उस एनिमल को पे, जो पेट के कीड़े हैं, पेट के कीड़े हैं जिनको हम वर्म्स बोलते हैं, तो उसकी डीवर्मिंग कराना ना भूलें। हर तीन महीने में आप डीवर्मिंग कराते रहें ताकि जो भी पोषक तत्व आप उसको दे रहे हैं आ, इसके माध्यम से, वो उसके पूरे आ, जो पोषक तत्व हैं वो उसके शरीर में लगें और उसको फ़ायदा हो, उससे दूध का उत्पादन बढ़े। तो इसलिए डीवर्मिंग कराना ना भूलें। प्रत्येक तीन माह में आप उसको पेट के कीड़ों की दवाई अवश्य दें। दोस्तों, जो feeding का सिस्टम है, हम धीरे-धीरे करके आगे बढ़ रहे हैं और आने वाले वीडियोस में मैं कमाल की चीज़ें आपसे डिस्कस करने वाला हूं। एक एक इंग्रेडिएंट, लोग किस तरीके से चोकर खिलाते हैं, किस तरीके से लोग खलियां खिलाते हैं, कौन सी खली बेहतर होगी, कौन सा फीड अच्छा होगा और किस तरीके से खिलाना है, क्योंकि केवल क्या खिलाना है यह इम्पोर्टेंट नहीं है, कैसे खिलाना है यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मैं जो कुछ भी बताता हूँ उसका टीएमआर बनाकर खिलाना है। अभी भी जो मैंने आपको बताया है इसको भी आप उसको एक सानी बनाकर खिलाइए, मिक्स करके खिलाइए एनिमल को, तो ज़्यादा फ़ायदा होगा। क्योंकि ये जो जुगाली करने वाले जो पशु हैं, जो आप देखते होंगे जुगाली करते रहते हैं, एक बार खाते हैं फिर वो उसको दिन भर पचाते हैं, इनकी रिक्वायरमेंट, इनकी आवश्यकताएँ कुछ अलग होती हैं हम लोगों से। तो उसको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है उस पशु को, तभी हम लोग सही तरीके से लाभ, लाभदायक दूध का धंधा कर पाएंगे। तो यही हमारा उद्देश्य है, इस चैनल का भी यही उद्देश्य है। दोस्तों, मेरी फिर आपसे एक रिक्वेस्ट है, इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, शेयर करें, अपने जो सुझाव हैं उनको कमेंट बॉक्स में टाइप करते रहें। दोस्तों, जय हिंद।